हमारे कुछ साथी जो आज मतलब के वो भी दावेदाजी रख रहे हैं कि हम जहां से लड़ेंगे और उनको माता जी ने माता बगवती ने उनको उनकी उकात उनका कहां पे उनका स्थान है वो बता दिया है क्योंकि वो कहां किस पार्टी में थे कहां चलेगे वहां पे जाने क कि माँ बगवती ने मुझे इस लेबल तक पजाय के उकाद दि लेकर मेरे वो बड़े हैं मैं उनको कहूंगा कि अगर थोड़ा सा शास्तर पूजा पाठ उसमें अगर कोई ध्यान हो जा कहीं करते हों तो मैंने अक्सर सुना है कि मां कभी किसी को बद्ध्वा नहीं देती है क्या पुत्र को पुत्र हो सकता है माता को माता नहीं आदी ये आरती में भी हम कहते हैं माता को माता नहीं होती है पुत्र को पुत्र हो सकता है और हम शर्दा बाप से जब परातने करते हैं मां से यहीं मांगते हैं कि हमसे गलती हो सकती है लेकर माता से कभी गलती नहीं हो सक है, पुत्तर को गलतियं करता है माता के साथ लेकर नहीं हो सकती वो धौाई देती है, इसी तरीके से माः बगवती जो हमारी माता के चन्नों में रहते हैं हम गलतियं करते हैं, शायद उनसे भी कोई गलती हुई हो, लेकिन मुझे इतना जकीन है, उनका कहना थे चलो वो आपने किसी बाप से भी कह सकते हैं लेकिन मैं आपके द्वारा उनसे और उनके जो सुनने वाले हैं जो भी उनके चहेते हैं उनको सुनाना चाहिए कि आप आरती बोलिए पूजा पाठ कीजिए उसमें देखिए वहां एक ऐसा शलोक आता है माता का जिस वकर हम आरती करते हैं हम प्रेम बाप से और उसमें कहते हैं कि अगर माँ हमसे कोई गलती हुई है उसके हम ख्यामा चाहते हैं और यह भी कहते हैं के फूतर को पुतर हो सकता है। लेकर माता को माता नहीं अवती। यह जो मेरी बावना है। यह पूरी हमारी संस्क्रिय है जो एटिया सिस्क L!' की जो हिस्ट्री है। इसमें इस तलिखा हुए यह किसी अच्छा ल्गैनी से पूश रहे।